जय हिंद। स्वागत है आपके अपने YouTube channel the canny news पे। आज हम बात करेंगे कि जो प्रदेश में Local train बंद है उनका शुभारंभ कब होगा। कहने का मतलब ये है कि अपने नियत समय से सुचारू रूप से कब से चलना शुरू करेंगी। जितने भी स्टेट हैं सभी स्टेट में Local train बंद है। गिने चुने स्पेशल ट्रेन, क्लोन ट्रेन और वीआईपी ट्रेनें सिर्फ चल रही हैं। तो जितने भी लोकल स्तर के यात्री हैं वो काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी निराश हैं। उनको कहीं भी आने जाने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और ट्रेन बंद होने की वजह से जितने भी सवारी गाड़ियां हैं, चाहे वो ऑटो रिक्शा हो या फिर बस सेवा हो, इन सबों ने किराए में भी बेतहाशा वृद्धि कर ली है, जिसके बाद यात्रियों को और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कोरोना वायरस में वैसे भी इनकम काफ़ी कम हो गया है, लेकिन कहीं आने जाने इमरजेंसी सेवा के लिए कहीं आना जाना पड़ता है तो वहाँ पे ज़्यादा किराया देना पड़ता है, जिसके वजह से यात्रीगण और परेशान होते हैं। तो इसी से संबंधित कुछ सवाल के जवाब में रेलवे के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सह चेयरमैन बोर्ड वीके यादव जी और नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत जी गुरुवार को संवाददाता सम्मेलन कर रहे थे, जिसमें उन्होंने Local train से संबंधित कुछ मुद्दों पे जवाब दिया, जिसमें मुख्य रूप से ये रहा कि जितने भी उप महानगरीय या महानगरीय रेल सेवा है जो यात्रियों से जुड़ा हुआ है, लोकल रेल सेवा है, उसको चलाने के जो संकेत दिए। उन्होंने अपने जवाब में यही कहा कि हम हर स्टेट में Local train चलाने पे विचार करेंगे अगर वहाँ के मुख्यमंत्री के द्वारा हमारे पास प्रस्ताव आता है। कहने का मतलब ये है कि हर प्रदेश में Local train चलाई जा सकती है, लेकिन इसकी जिम्मेवारी और जवाबदेही प्रदेश के मुखिया का होगा। जी हाँ, अगर हम बात करें बंगाल में तो बंगाल के बारे में यही कहा कि हम बंगाल के मुख्यमंत्री से चर्चा बनाए हुए हैं, उनसे संपर्क में हैं। वो जैसे ही हमें हरी झंडी दिखाई देती है तो रेल मंत्रालय, Railway Board भी हरी झंडी दिखा देगी और वहाँ पे ट्रेनें चला देंगी। लेकिन वहाँ से अभी कोई सिग्नल नहीं मिल रहा है। अगर बिहार की बात करें तो बिहार के मुख्यमंत्री जी जब से चाहें वो ट्रेन चलाने के लिए तैयार हैं। तो कहने का मतलब है कि यूपी, बिहार, बंगाल किसी भी प्रदेश की बात किया जाए तो Local train चलाने की जिम्मेवारी अब प्रदेश के मुखिया की होगी। हम बात करते हैं अगर लोकल ट्रेनें किसी भी प्रदेश में चलाई जाती है तो विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसा कि आप जानते हैं कि Local train का जो ठहराव होता है वो काफ़ी सीमित समय के लिए होता है, 30 सेकेंड से 1 मिनट के लिए होता है।
तो उसमें क्या होता है कि जो यात्री होते हैं उसमें भगदड़ सी मची रहती है, गैदरिंग होती है, एक साथ 50 यात्री उतरते हैं और 50 यात्री चढ़ते हैं। तो कोरोना काल को देखते हुए ये गैदरिंग सही नहीं मानी जा सकती है। इसलिए अपने तरफ से ये सुझाव है कि उसके स्टॉपेज को बढ़ाया जाए। ट्रेन यानी कि अगर Local train चलती है तो जहां 1 मिनट का स्टॉपेज है वहां पे कम से कम 2 मिनट का स्टॉपेज किया जाए और विशेष रूप से वहां पे जीआरपी और आरपीएफ का सुविधा दी जाए हर बोगी में, ताकि वो गेट पे जाके उतरते समय सोशल डिस्टेंस मेंटेन करवा सके और गैदरिंग को कम से कम कर सके। अगर जीआरपी और आरपीएफ की संख्या घटती है तो उस स्टेट के स्टेट पुलिस का भी हेल्प लेना चाहिए, जिससे सोशल डिस्टेंस के साथ यात्रियों की सुरक्षा बनाई जा सके। और इन सब सावधानियों के साथ, सुरक्षा के साथ कोई भी स्टेट जो है लोकल ट्रेनें चला सकती हैं। तो उम्मीद है कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो आप इसको शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। अपना ख्याल रखें, अपने घर वाले का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।